Hello everyone and welcome to SPM IAS Academy Exam Essentials. जैसा कि आपको मैं बताता हूँ कि इस सीरीज़ में हम लोग प्रीलिम्स और मेंस की कंबाइंड प्रिपरेशन करते हैं, डेली कुछ टॉपिक्स लेते हैं, उनको डिस्कस करते हैं और मंडे से लेके सैटरडे तक G S one two three four five and on Saturday essay उसको डिस्कस करते हैं। तो आज सैटरडे है, आज हमारा एसे का टॉपिक है और आज हम एसे के एक टॉपिक को डिस्कस करेंगे। अच्छा जी, सबसे पहले तो ज़रा ये बात, बिफोर I start एक एक छोटी सी बात, एसे को लेकर के अक्सर क्या होता है कि जो मेरा आप लोगों से इंटरेक्शन रहा है कि आप सभी लोग थोड़े स्केप्टिकल होते हो, थोड़ा-थोड़ा सभी को डर लगता है कि एसे में क्या लिखना है, कैसे लिखना है, मार्क्स को लेकर के भी अनसर्टेनिटी रहती है। सो देखिए, एसे के साथ ये होता है कि आप कभी भी कम्प्लीटली श्योर नहीं हो पाते हो कि एग्जैक्टली क्या लिखना है। ये है थोड़ी एसे के साथ problem that you can never be fully sure कि क्या चीज़ रहती है। बट धीरे धीरे जब प्रैक्टिस आप करते हो तो वो आपको एक कॉन्फिडेंस आने लगता है, स्पेशली जब आप टेस्ट देते हो, एक्चुअल टेस्ट, तो आपको कॉन्फिडेंस आने लगता है कि ये ये चीज़ें लिखते हैं, इसमें ऐसे मार्क्स मिल जाते हैं। प्रॉब्लम बस ये होती है कि ऐसे लिखने के लिए बहुत सारी और भी नॉलेज आपको चाहिए। आप ऐसे की सेपरेट अलग से कोई तैयारी नहीं कर सकते हो। ऐसे में जो भी आपको मटेरियल डालना होता है वो आपको किसी न किसी दूसरे सब्जेक्ट से ही आता है। आज के इस सेशन में भी देखेंगे, जो भी हम ऐसे में यूज़ करेंगे वो हिस्ट्री, साइंस, अदर सब्जेक्ट से आएगा। तो जब तक आपके बाकी सब्जेक्ट में ऐसा नहीं कि बहुत सुपर आपको बहुत अच्छा है, लेकिन एक डिसेंट लेवल अगर आपका बन जाता है तो आप ऐसे लिखने लग जाते हो। सो, मेरा, मैं अपने एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ, स्पेशली उन लोगों के लिए जिन्होंने अब तक नहीं करा है ऐसे, कि आज के सेशन के बाद डरिएगा नहीं, आपकी नॉलेज कम है कोई बात नहीं, आप उस कम नॉलेज को भी यूज़ करो, जितना आप लिख पा रहे हो उतना लिखने की कोशिश करो, नए आइडियाज़ लाओ, जितना आपको पता है दुनिया के बारे में आप उस तरीके से लिखिए तो भी आपका काम हो जाएगा। चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ अपनी पूरी बात को, अपने आज के टॉपिक को। आज का हमारा टॉपिक है every thorn is a stepping stone. ये टॉपिक है every thorn is a stepping stone. हर एक कांटा एक पत्थर होता है आगे बढ़ने के लिए। ऐसा पढ़ के ऐसे ही लगता है, बट इसका मतलब क्या होता है, इस टॉपिक का मतलब है कि आपकी लाइफ में जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं, जो भी चैलेंजेस आते हैं, या कोई भी अगर आपकी डिसरिस्पेक्ट कर देता है, आपका मजाक उड़ाता है, आपको पब्लिकली ह्यूमिलिएशन करा जाता है, या किसी भी तरीके का डिसअपॉइंटमेंट होता है, वो एक्चुअली आपको आगे ही बढ़ाता है। ये जो वर्ड है यहाँ पर, वर्ड थॉर्न, थॉर्न का मतलब यहाँ पर लिटरली नहीं लेना है थॉर्न के जैसा, रादर यहाँ पर लेना है कि वो चीज़ जो कि ज़िंदगी में प्रॉब्लम बन करके आती है, इसको ऐसे लेना है। ये जो वर्ड है थॉर्न, इसका मतलब है किसी ना किसी टाइप की प्रॉब्लम, कोई कोई ऐसी चीज़ जो आपको अंदर से आपको डिस्कम्फर्ट दे, अनकंफर्टेबल आपके लिए लगे, तो that can be a challenge, it can be a problem. या फिर अगर अननेसेसरी किसी चीज़ के लिए हार्डवर्क करना पड़ रहा है, कुछ ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है, रेब्यूक अगर कोई बेइज्जती कर दे आपकी, कुछ डांट दे, तो ये सारी चीज़ें थॉर्न हैं और यही चीज़ें होती हैं जो आपको ज़िंदगी में आगे ले जाएंगी और वही आपका स्टेपिंग स्टोन बनेगा। ये है टॉपिक कि every thorn is a stepping stone. अगर इसका सिंपल मतलब बोलूँ तो इसका मतलब है failure is a stepping stone to success. ये इसका सिंपल मीनिंग है कि हर एक असफलता आपको सफलता की ओर लेकर के जाती है। अब देखिए, इस बात को समझिए, मैंने तो बहुत ईजिली आकर के आपको टॉपिक एक्सप्लेन कर दिया, लेकिन एग्जाम में टॉपिक समझना अपने आप में एक बड़ा चैलेंज बनता है। और इसमें हमेशा वही कोशिश करनी चाहिए कि जो टॉपिक आपको प्रॉपर समझ में आए, जिसमें आपको सर्टेन हो कि हाँ इसका यही मीनिंग हो, उस टॉपिक को अप्रोच करो, बेटर है। कई बार क्या होता है, स्टूडेंट्स के बीच में ये थिंकिंग होती है कि बहुत ईजी टॉपिक नहीं, थोड़ा टफ ले लेते हैं, वो नहीं अच्छी चीज़ नहीं है। जो आपको समझ में आए पहले आप उससे स्टार्ट करो, क्योंकि अगर आपने अपने मन से कुछ गलत, अ, अ, इंटरप्रिटेशन कर दिया तो वो एग्जामिनर फिर पेनलाइज कर देता है, क्योंकि उसको समझ में आ जाता है कि आपको टॉपिक की अंडरस्टैंडिंग नहीं है। तो आप समझना सबसे इंपॉर्टेंट है, है ना। सो अंडरस्टैंडिंग द मीनिंग, ये फर्स्ट स्टेप होती है ऐसे के टाइटल की, ऐसे टाइटल की जो पहली स्टेप है। एक चीज़ और देखिएगा, ऐसे आप जब लिखते हो ना तो उसमें आपको जितना टाइम आप लिखने में यूज़ करोगे, सपोज आपने, अ, ना, अपने हाफ डेढ़ घंटा आप ऐसे करोगे, भाई थ्री आवर्स का पेपर है, दो ऐसे आप लिखोगे डेढ़ घंटा, दैट मीन्स आप नाइन्टी मिनट्स आप जो है आपको किसी एक ऐसे में देना है, नाइन्टी मिनट आपको देना है। तो समझिएगा इस नाइन्टी मिनट में पूरे के पूरे नाइन्टी मिनट आप कभी भी नहीं लिखते हो। आप एक्चुअली सिर्फ इसमें से जो वन सिक्स्थ टाइम है, दैट मीन्स फिफ्टीन मिनट आप थिंकिंग करते हो और लिखते आप सिर्फ सेवेंटी फाइव मिनट्स हो। ऐसे का सिंपल रूल है कि आप कभी भी पूरे टाइम नहीं लिखोगे, आप लिखोगे सेवेंटी फाइव मिनट और फिफ्टीन मिनट आप थिंकिंग करोगे। और उस थिंकिंग में ही पहली चीज़ होती है कि आप ये सोचो कि ऐसे का मीनिंग क्या है, उस टॉपिक का क्या मीनिंग होता है, तब आप आगे बढ़ते हो। ऐसे में आपको थाउजेंड से ट्वेल्व हंड्रेड वर्ड्स के बीच में लिखना होता है, तो इतने वर्ड से आपको स्टार्ट करना होता है और क्या लिखना होता है, कैसे करना होता है, इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आपको ऐसे लिखना होता है, इसको हम लोग देखते हैं। सो एज इन्फॉर्म्ड, पहली स्टेप होती है कि ऐसे का आपको मीनिंग समझना है। अब अगली स्टेप आ जाती है ऐसे में क्या लिखना है। तो देखो, इसकी कोई ऑनेस्टली कोई एक फिक्स्ड तरीका नहीं है कि यही लिखना है, इसी से नंबर मिलते हैं।
इनफैक्ट ऐसे हमेशा ऐसा लिखना होता है कि आपका ऐसे पढ़ने वाले को इंटरेस्टिंग लगे, उसे आपको ऐसे को पढ़ करके मज़ा आए, उसको लगे कि हाँ मैंने कुछ अच्छी चीज़ पढ़ी है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि आपको ऐसे को इंटरेस्टिंग बना के रखना होता है। मोर ओवर आपको जो ऐसे आप लिखते हो वो ऐसा होना चाहिए कि वो लगे कि एक उसमें एक फ्लो है, मतलब हैफेजार्ड नहीं है। कोई एक बात बोली उसके बाद में कोई रैंडम नई बात शुरू करी, ऐसा नहीं हो, एक फ्लो है। जैसे आपने मेरा भी लेक्चर देख रहे हो, एक के बाद एक के बाद चीज़ों में फ्लो है, वो चीज़ ऐसे में भी इंपॉर्टेंट होती है कि एक फ्लो बना रहे। देन कुछ चीज़ें होती हैं जो नंबर दिलाएंगी आपको, कोटेशंस जो होते हैं नंबर दिलाते हैं, आइडियाज़ नंबर दिलाते हैं, वो क्या चीज़ें हैं वो मैं आपको एक एक करके बताता रहूँगा। बट जो दो इंपॉर्टेंट चीज़ें रहेंगी, एक तो इंटरेस्टिंग होना चाहिए, दूसरा फ्लो, और तीसरा आपकी लैंग्वेज। आपकी लैंग्वेज ऐसी होनी चाहिए कि समझ में आए आप लिख क्या रहे हो। इस एरिया में आप में से बहुत से लोगों को प्रॉब्लम आती है और उसका बड़ा रीज़न होता है इंग्लिश में कमांड जो होती है वो उतनी अच्छी नहीं होती है। तो ये एक एरिया है जिस पर आप बहुत से लोगों को मैंने देखा है काम करना पड़ता है। और आप अभी शायद आपको लगे कि इतना टाइम तो नहीं है कि काम नहीं काम करें, अभी बहुत परेशान नहीं होना होता है। प्रीलिम्स के बाद में भी अगर आप लैंग्वेज पर काम करोगे हो जाती है डेवलप। और इसमें सबसे ज़्यादा हेल्प करता है न्यूज़पेपर के एडिटोरियल्स पढ़ना। अगर आप एडिटोरियल्स पढ़ते हो तो धीरे धीरे आपकी लैंग्वेज जो है वो डेवलप हो जाती है। ये तीन बेसिक चीज़ें हैं। अब आ जाते हैं कि कंटेंट में क्या लिखना है। सो देखिए, कंटेंट में मैं एक एक करके आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो ऐसे का मीनिंग क्या है ये आप समझते हो कि उसका क्या मीनिंग आपको लिखना है। देन इसमें आप जो भी मीनिंग निकला उसके लिए कुछ एग्जाम्पल्स देते हो टू प्रूव योर आर्ग्यूमेंट्स। आप फिलोसॉफिकल सपोर्ट देते हो, फिलोसॉफिकल आइडियाज़ दोगे जिससे आपकी बात प्रूव हो जाएगी क्या आइडियाज़ हैं। देन आप इसमें बात करते हो कि किस तरीके से जो ऐसे का टॉपिक है उसको हमें अपनी लाइफ में अडॉप्ट करना होता है, एग्जीक्यूट करना होता है, आप इस बारे में बात करते हो। क्या प्रॉब्लम्स आती हैं उस चीज़ को करने में, आप इसके बारे में बात करते हो। गवर्नमेंट क्या उस चीज़ को सपोर्ट करती है, आप इसके बारे में बात करते हो। देन एंटीथीसिस, एंटीथीसिस का मतलब होता है कि जो ऐसे का आइडिया है उसके ऑपोजिट जा करके भी बात करनी है, आप उसके बारे में भी बात करते हो कि what is the antithesis of the essay, आप यहाँ पर ये भी बात करते हो। And then there is some conclusion, एक कंक्लूजन होता है कि भाई एंड में आपने फाइनल सारे आइडियाज़ को कंक्लूड करा। And lastly there is an one anecdote या इंट्रोडक्शन। अब आप नोटिस करिएगा मैंने क्या बोला, मैं बोल रहा हूँ लास्ट में इंट्रोडक्शन है।
रियलिटी में इंट्रोडक्शन तो आप सबसे पहले लिखते हो, ये बात तो ऑब्वियस है, बट मैं ऐसे में बोलता हूँ कि जब आप सोच रहे हो, जब आप थिंकिंग कर रहे हो, आप कभी भी इंट्रोडक्शन से थिंकिंग मत स्टार्ट करो। आप थिंकिंग स्टार्ट करो मीनिंग से। सोचो पहले टॉपिक क्या है, फिर सोचो कि क्या बातें उसको प्रूफ करती हैं, फिर सोचो क्या फिलोसफीज उसको प्रूफ करती हैं, फिर सोचो कि कैसे उसको अडॉप्ट करेंगे लाइफ में, फिर सोचो क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, फिर सोचो गवर्नमेंट ने क्या करा है, फिर बात है एंटीथीसिस की, क्या ये होना जरूरी है, और lastly conclusion, and then think about what is the introduction. Generally क्या होता है, मेरा एक्सपीरियंस है, आप में से ज़्यादातर लोग पहले इंट्रोडक्शन सोचते हो फिर बाकी सब। क्यों? क्योंकि सोचते हो सबसे पहले तो यही लिखना है, जबकि ये गलत है। ये सबसे एंड में सोचो, पहले मीनिंग सोचो, because once you think the meaning that is where the ideas will start to come in. अब जैसे हमारे पास में ये वाला टॉपिक था, इस टॉपिक में हमने बात करी थी कि भाई, अ, जो every thorn is a stepping stone, हर एक प्रॉब्लम हमें ज़िंदगी में आगे बढ़ाती है। तो सबसे पहली चीज़ है कि अपने को इस बात के बारे में सोचना पड़ेगा, इसका जो मीनिंग होता है इसके बारे में हम लोग सोचेंगे कि भाई क्या मीनिंग है इसका। तो इसका मीनिंग है कि भाई every thorn is a stepping stone is कि हमें ज़िंदगी में प्रॉब्लम्स आगे बढ़ाएंगी, जो डिफ़िकल्टीज होते हैं, जो चैलेंजेस होते हैं, वो हमको लाइफ में आगे लेकर के जाएंगे, है ना, हमें आगे ग्रोथ हमारी करा रहे होते हैं। प्रॉब्लम्स तो लाइफ में इनएविटेबल हैं, वो तो होके ही रहेंगी। ज़रूरी है कि हम अपनी प्रॉब्लम से सीखें, लर्निंग करें, and that is how, that is how हम सक्सेस की तरफ आगे बढ़ेंगे। अब इस बात को प्रूव करने के लिए एग्जाम्पल्स चाहिए। भाई ये तो बात है, इसको प्रूव कैसे करें, तो इसके लिए कुछ एग्जाम्पल्स देने होंगे। एग्जाम्पल्स कहाँ से देंगे, तो हम लोग देंगे हिस्ट्री से, इन, अपने आसाम से, इंडिया से, वर्ल्ड में जो चीज़ें चल रही हैं, साइंस से, स्पोर्ट्स से, मूवीज़ में अगर कुछ देखा तो वहाँ से देंगे। एग्जाम्पल के लिए जैसे मैं आपको हिस्ट्री से एग्जाम्पल देता हूँ, तो हिस्ट्री से बोला कि भाई देखो अपने आसाम में जब, अ, बैटल ऑफ अलाबोई हुई, उसमें आहोम जो थे वो उतना अच्छा नहीं कर पाए, डिफीट हुए, तभी जा करके अगली बैटल में उन्होंने बहुत अच्छा करा, है ना। तो आहोम ने जब, जब एक जो थॉर्न मिला, battle of Alaboi was like a thorn, जो अलाबोई था वो थॉर्न के जैसा था, तो थॉर्न से उनको हार मिली तो उन्होंने आगे जाके अच्छा करा, है ना। लाइफ इज ऑल अबाउट कि जब आप थोड़ा सा आपको ज़िंदगी में प्रॉब्लम होती है, सेटबैक होती है, तभी आप ज़िंदगी में आगे बढ़ते हो। वही चीज़ वहाँ पर भी हुई। सिमिलरली अगर और बात करें तो, अ, हम लोग बात कर सकते हैं कि इंडिया के फ्रीडम स्ट्रगल की, कि इंडिया के फ्रीडम स्ट्रगल में किस तरह से जलियांवाला बाग था, उसने हम लोगों को कितना परेशान, अ, हम, हम, हम इंडियंस के ऊपर कितनी वो ख़राब चीज़ हुई, हमारी लाइफ में एक थॉर्न के जैसा था, हम लोगों को एक लगा कि हमारे साथ ऐसा करा गया और तभी हमने आगे स्ट्रगल करा। सिमिलरली क्विट इंडिया मूवमेंट में कैसा रिप्रेशन करा गया इंडियंस का, तभी इंडियंस ने फाइट बैक करा, है ना। लाइफ इज ऑल अबाउट कि जब प्रॉब्लम्स होती हैं तो उसको हम सही करते हैं जा करके। सिमिलरली, अ, अगर बात करते हैं पोस्ट इंडिपेंडेंस इंडिया में, इंडिपेंडेंस के बाद में क्या हुआ, तो उसके आप बहुत सारे ऐसे इवेंट लिख सकते हो कि जिसने हमें अपने बेटर करा अपनी चीज़ों को। फॉर एग्जांपल इमरजेंसी, जब इमरजेंसी इंडिया में लगी तो बहुत सारे रिप्रेशन आए, हमारी फ्रीडम कर्टेल करी, तभी हमने और बेटर अमेंडमेंट करे कॉन्स्टिट्यूशन में कि हमारी फ्रीडम को कभी भी कर्टेल ना करा जा सके। तो कहने का मतलब है कि एवरी थॉर्न जो है वो एक स्टेपिंग स्टोन बन के आया। सेम थिंग यहाँ पर जलियांवाला बाग, क्विट इंडिया मूवमेंट, इसमें आप रविन्द्रनाथ टैगोर का कोट भी डाल सकते हो कि भाई जो रविन्द्रनाथ टैगोर ने इसके बारे में क्या बोला है, ये कोटेशन भी इसी बात को ही प्रूव करता है, है ना। सिमिलरली और भी चीज़ें जो पोस्ट इंडिपेंडेंस में हुई वो सब मैंने दे दिया कि भाई ये सारी चीज़ें जो हैं, this were, these were the thorns जिन्होंने हमको हमारे लिए एक स्टेपिंग स्टोन के जैसा एक्ट करा, ये वाली बात बोल दी। आगे अगर मैं दूँ इकोनॉमिक्स की अगर बात करते हैं, इकोनॉमिक्स के एग्जाम्पल बोल सकते हैं यहाँ पर, हिस्ट्री नहीं, ये इकोनॉमिक्स होना चाहिए था। तो इकोनॉमिक्स में हम बोल सकते हैं कि जो एलपीजी रिफॉर्म्स हुए 1991 के, तो उसके पहले क्या हुआ, बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस हो रही थी, तो फाइनली हमने रिफॉर्म करा। So that is again thorn ने स्टेपिंग स्टोन का काम करा। प्रॉब्लम क्या होती है, बहुत बार ये सब चीज़ें हम लोगों को पता तो होती नहीं है आप स्टूडेंट्स को, क्यों? क्योंकि उतना ज़्यादा बाकी सब सब्जेक्ट पढ़े नहीं होते हैं, तो आपके लिए ऐसे में प्रॉब्लम बनती है क्योंकि आप एग्जाम्पल्स नहीं कोट कर पाते हो। इसीलिए ऐसे को लिखने के लिए ज़रूरी होता है सब सब्जेक्ट की थोड़ी थोड़ी नॉलेज हो, तब आप अच्छे से ऐसे लिख पाते हो। अच्छा, इसमें कोटेशन अगेन मैंने विंस्टन चर्चिल का डाल दिया, एनपीए क्राइसिस जो होती है बैंक की ये डाल दिया, और जो एक स्कैम होते हैं इंडिया में वो सब डाल दिए। ऑल these were thorns जिन्होंने हमारे लिए स्टेपिंग स्टोन का काम करा। Similar, similar thing can be, uh, done for sports stars की लाइफ में, सचिन तेंदुलकर की लाइफ में क्या प्रॉब्लम आई, राहुल द्रविड़ के में क्या आई, विराट कोहली में, हर किसी की लाइफ में कभी ना कभी एक ऐसा टाइम आया जब उनकी फॉर्म नहीं अच्छी थी, उन्होंने उस जगह पर मेहनत करी तभी वो आगे बढ़े। इंटरनेशनल आप स्पोर्ट्स स्टार की इन सब के बारे में तो आपको कॉमनली ऐसे ही पता है बिकॉज आप सभी लोग स्पोर्ट्स फॉलो करते हैं। सिमिलरली साइंस की बात कर सकते हैं कि, अ, जो, अ, अ, एडिसन थे, एडिसन ने लाइफ में कितनी बार फेलियर देखी तब वो आगे बढ़े। इंडिया की बात करनी है तो डॉक्टर विक्रम साराभाई की कितनी बार उन्होंने रॉकेट टेस्ट में फेल हुए तब वो उन्होंने बेटर कर पाए। आइंस्टाइन का कोटेशन दे दिया। तो अगर आप देखो ना, इसमें बहुत सारी इधर उधर की चीज़ें, छोटा छोटा फॉडर मटीरियल आया है। आपके बहुत सारे लोगों को डाउट होता है सर ये कहाँ से लाएंगे, ये सब चीज़ें कहाँ से आती हैं, तो ये सब चीज़ें पढ़ने से आती हैं। जैसे आइंस्टाइन के कोटेशन है, रविन्द्रनाथ टैगोर के कोटेशन दिए। अब ये सब चीज़ें जब आप एसपीएम में ऐसे की क्लास करते हो वो लिस्ट में आपको दे दिए जाते हैं कोटेशन कि ये कोटेशंस हैं इस इस टॉपिक के, आप इसको यूज़ करके याद कर लो। सिमिलरली आपको बताया गया सारा भाई में ऐसा हुआ, तो ये सब चीज़ों की अगेन आपको एक पूरी लिस्ट दे दी जाती है कि ये, ये, ये पर्सनालिटीज़ हैं, इनकी लाइफ में ये, ये हुआ है, ये याद कर लो, इसको इस जगह यूज़ करना, इसको इस जगह करना, इसको इस जगह करना।
ऐसे ही करा जाता है। बेसिकली आपको तो इतना नहीं पता, अब आप लोगों ने तो इतनी बायोग्राफीज नहीं पढ़ी हैं कि भाई विक्रम साराभाई में क्या हुआ तो किसकी लाइफ में क्या हुआ, रविन्द्रनाथ टैगोर, इतना तो आपने बायोग्राफी नहीं पढ़ी है, जनरली कम पढ़ते भी हैं लोग। लेकिन हम लोग क्या करते हैं कि जिन लोगों ने पढ़ी है उन लोगों से बोलते हैं आप निकाल दो उनकी जो फेमस पर्सनालिटी है उनकी ज़िंदगी में क्या हुआ उसको निकाल के एक जगह लिख दो, तो वो ला के रख दिया है, वो आपको मटेरियल मिल जाता है, आप पढ़ लेते हो, हो जाता है काम। मेरे लिए बड़ा ईजी था ये सब कोट करना क्योंकि मेरे पास में वो था सारी चीज़ें, आपके लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, तो धीरे धीरे समय के साथ आपका भी ये चीज़ें होने लग जाएंगी। अच्छा, सिमिलरली इंडिया, मैंने यहाँ पर ये सब दे दिया कि आप हिस्ट्री से, स्पोर्ट्स से, इकोनॉमिक्स, आसाम पार्ट, कंटेम्प्रेरी पॉलिटिक्स, इन सब से ये एग्जाम्पल्स लिख सकते हो। अब एक बार जब आप ये एग्जाम्पल्स लिख देते हो तो आप बेसिकली अपनी बात को प्रूव कर देते हो। अब इसके बाद में अगली चीज़ आ जाती है कि फिलोसॉफिकली अपनी बात को और प्रूव करना। अब अगेन फिर इसके लिए भी आपको फिलोसफीज पढ़नी होती हैं, अगर नहीं पढ़ी हैं, अब अब बिना एथिक्स पढ़े आप ये वाली पार्ट नहीं कर पाते हैं। तो इसमें फिलोसफीज में आप जो है भगवत गीता की फिलोसफी, जनरली मैं एडवाइस करता हूँ कि एक ईस्टर्न फिलोसफी लिख दो, एक वेस्टर्न लिख दो, मतलब एक अपने देश की या चाइनीज फिलोसफी से कुछ ले आओ या फिर वेस्टर्न एक फिलोसफर्स को किसी को कोट कर दो। तो यहाँ पर भगवत गीता और स्टोइक फिलोसफी मार्कस ऑरेलियस की, इन दोनों को कोट करा है कि भगवत गीता में भी बोला था कि लाइफ फुल ऑफ चैलेंजेस है, बट हर एक चैलेंज हमारे लिए एक अपॉर्चुनिटी बनती है। और स्टोइक फिलोसफी जो होती है उसमें भी बोला था कि ऑब्स्टेकल्स को जो होता है अपॉर्चुनिटीज जैसा दे, देखना चाहिए, है ना। जैसे हमारे मोदी जी भी बोलते हैं आपदा में अवसर, ऐसा बोला जाता है कि आपदा में अवसर, यही चीज़ एग्जैक्टली इसी चीज़ को जो फिलोसफी है ऑरेलियस की स्टोइक फिलोसफी, उसी को मोदी जी ने भी यूज़ करा, आपदा में अवसर। जब लॉकडाउन लगा था उस टाइम पर बोला कि देश को बिल्ड करना है, आपदा में अवसर की तब बात हुई थी। सेम आइडिया है वहां पर भी। अच्छा, अब आपने एग्जाम्पल्स दे दिए हिस्ट्री के, इकोनॉमी के, पॉलिटी के, सबके एग्जाम्पल दिए, एज वेल एज आपने फिलोसफीज बता दी कि जो इस बात को प्रूफ करती हैं। आगे आ जाते हैं और अब आ जाते हैं कि हम अपनी ज़िंदगी में इस चीज़ को कैसे ला सकते हैं, how can we work on that. तो सिंपल है कि भाई हमें अपने अंदर इस कल्चर को, इस बात को लाना पड़ेगा कि हमें भी हर एक प्रॉब्लम को एक स्टेपिंग स्टोन जैसा देखना है। और उसके लिए सबसे ज़रूरी चीज़ होती है होप। सबसे बड़ी ज़रूरी चीज़ होती है कि होप हमारे पास में हो। अगर हम होपफुल हैं कि हाँ हमारी ज़िंदगी में जो भी प्रॉब्लम आई हम उसको ओवरकम कर लेंगे, this will make us a better person, ये हमको आगे और अच्छा करेगी, तो अपने आप हम चीज़ें अच्छी कर भी पाएंगे। सेम चीज़ इसी के बारे में कोटेशन भी बोला गया है कि hope is a good thing. इस बार के एसपीएम की टेस्ट सीरीज हुई थी, उसमें ऐसे में ये टॉपिक भी डाला गया था जिसमें यही बोला गया था कि होप को, होप जो होती है वो हमको आगे बढ़ाती है लाइफ में हमेशा।
सिमिलरली हम इमोशनल इंटेलिजेंस हमें डेवलप करना, माइंडफुलनेस डेवलप करना, ये सब चीज़ें भी हमें आ, आ, किसी भी प्रॉब्लम के टाइम पर हमें स्ट्रेंथ देती हैं। योगा की प्रैक्टिस करना, मेडिटेशन करना, ये हमको करता है। देन एक जो बात बोली जाती है कि दूसरों की सर्विस करो, if you are working for the others, तब आपको अपनी प्रॉब्लम छोटी लगने लग जाती है। तो if you are in the selfless service of other, जो गांधी जी का आइडिया था, that also gives you strength. ये वाले बात में आप लिखोगे। अगले इसके बारे में बात करते हैं हम लोग, इसके आगे क्या और आप लिख सकते हो। सो नेक्स्ट चीज़ रहेगी गवर्नमेंट इस बात को कैसे बोलती है। तो गवर्नमेंट ने इस चीज़ के लिए ही आत्मनिर्भर भारत निकाला, कैंपेन करा था, जिसमें बोला गया था कि हमें भी हर एक चैलेंज को, हर एक अपॉर्चुनिटी को अच्छे से अच्छा करना चाहिए। जैसे मैंने अभी बोला आपदा में अवसर, तो आत्मनिर्भर भारत का ही वो पार्ट था जब आत्मनिर्भर भारत कैंपेन आया था कि हमें जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको देखना है एज एन अपॉर्चुनिटी, वो हमें और बेटर आगे रास्ता दिखाएंगी। सिमिलरली स्किल इंडिया इनिशिएटिव या गवर्नमेंट की कोई भी स्कीम जो कि डाउन ट्रॉडन मार्जिनलाइज्ड सेक्शन के लिए होती है, गरीबों के लिए होती है, उसमें यही होता है कि किसी तरीके से जो उनकी प्रॉब्लम है उसको स्ट्रेंथ में बदला जाए, उनको ट्रेनिंग दो, उनको अपॉर्चुनिटी दो, तो वो और बेटर कर लेंगे, उसके बारे में ही होती है। So this is government support भी इसी डायरेक्शन में। अब लास्ट पार्ट, अब नेक्स्ट पार्ट पर आ जाते हैं, and that is antithesis, that means opposite बात करना। इसमें हम लोग ये बोलते हैं कि भाई ये बात सही है कि हाँ जो प्रॉब्लम होती है वो हमको लाइफ में आगे बढ़ाती है, बट ज़रूरी नहीं है हर बार जो प्रॉब्लम होएगी वो ऐसा ही करेगी, ऐसा होना ज़रूरी नहीं है। फॉर एग्जाम्पल कई बार प्रॉब्लम्स इमोशनल लॉस, अगर किसी की लाइफ में पर्सनल लॉस हो जाता है तो वो इतना बड़ा भी हो सकता है कि वो हमको आगे ना बढ़ाए, पीछे भी लेकर के लाइफ में चला जाए। अब एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कोई कोई ओल्ड पर्सन है, सिक्सटी ईयर्स उसकी एज है, सिक्सटी है, सेवेंटी है। अब अगर उसके बेटा बेटी कोई है, उनकी अगर डेथ हो जाए तो ये प्रॉब्लम आपको आगे नहीं बढ़ाएगी, शायद आपको पीछे ही लेके चली जाएगी, है ना। अब जैसे एग्जाम्पल है कि रतन टाटा जी, अभी उनकी हाल ही में उनकी डेथ हुई। अब रतन टाटा का लॉस होना हमारे देश के लिए एक बहुत बड़ा लॉस था, तो ये चीज़ आगे नहीं बढ़ाएगी। हम तो ये बोलेंगे कि भाई ऐसी चीज़ अब वापस नहीं हो पाएगी, रतन टाटा जी अब नहीं आएंगे कभी भी। तो ये सब चीज़ें होती हैं जो इसको हम बोलते हैं कि वो शायद हमको आगे कभी नहीं बढ़ाएंगी, है ना। हर प्रॉब्लम ज़रूरी नहीं है स्टेपिंग स्टोन हो, बहुत सारी प्रॉब्लम होती हैं, बहुत सारी नहीं होती हैं। इसीलिए ज़रूरी है कि हमें समझना पड़ता है प्रॉब्लम्स कैसी हैं। हर प्रॉब्लम ज़रूरी नहीं है आपको आगे बढ़ाए, हमें समझना है कि ये प्रॉब्लम जो है वो हमको आगे बढ़ा सकती है, और उसके लिए इमोशनल इंटेलिजेंस और माइंडफुलनेस, that means आप सोच पाओ चीज़ों के बारे में, ये ज़रूरी होता है। अच्छा, अब नेक्स्ट बात, अब आ जाता है इंट्रोडक्शन। मैंने बोला ना इंट्रोडक्शन एंड में ही करते हैं। इंट्रोडक्शन में हम लोग यहाँ पर बहुत सारे केसेस हो सकते हैं लाइफ की जो पर्सनालिटीज़ हैं। मैंने केस ले लिया महात्मा गांधी जी की लाइफ का। तो इनकी लाइफ का एक केस है कि जब साउथ अफ्रीका में थे गांधी जी, तो एक ट्रेन में चढ़े हुए थे, उनको ट्रेन से जो वहाँ के ब्रिटिश थे उन्होंने धक्के मार के निकाल दिया।
उन्होंने बहुत डिसरिस्पेक्ट करा और धक्के मार के निकाल दिया। ये बात महात्मा गांधी जी को लग गई, उन्हें खराब लगा और उन्होंने स्ट्रगल शुरू करा against the British in South Africa. अब हुआ क्या कि जब उनकी लाइफ में एक थॉर्न आया, जब उनकी लाइफ में एक डिसरिस्पेक्टफुल सिनेरियो आया जहां पर उनको बात बुरी लगी, तो उन्होंने उसके लिए कुछ करना शुरू करा। उससे क्या हुआ कि महात्मा गांधी जो सिर्फ एक लॉयर थे वो इतने बड़े पॉलिटिशियन बन गए और इतने बड़े, अ, एक रिस्पेक्टेड पर्सनैलिटी बने। तो किस चीज़ ने उनको स्टार्ट करा? एक थॉर्न ने। So every thorn is a stepping stone. हर एक प्रॉब्लम या हर एक ज़िंदगी में चैलेंज जो आएगा वो आपको आगे ही बढ़ाएगा। यही बात इसमें प्रूव हो रही है। So that is how you write the essay. मैंने इसमें कंक्लूजन नहीं डिस्कस करा है बिकॉज कंक्लूजन में you conclude all the ideas, और मैं बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं डाल सकता था, हज़ार से पंद्रह सौ, हज़ार से बारह सौ वर्ड से आप लिखते हो, तो मैंने कुछ कुछ आइडियाज़ करे हैं। मैं चाहता हूँ अगर आपका, अगर आपके पास टाइम हो और आपको समझ में आ रही हो चीज़ें, तो हो सके अपने आइडियाज़ इंक्लूड करके लिखने की कोशिश करो इस ऐसे को। आप जितना लिखोगे आप उतना ही बेटर हो जाओगे। आप लिखने की कोशिश करिए, आपको धीरे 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 चीज़ों की फील आने लग जाएगी। ऐसे एक ऐसी चीज़ है जो ऑनेस्टली आपको कोई भी ऐ-, ऐ-, ऐसे नहीं सिखा देखता कि ये करो, उसमें सेट फॉर्मूला नहीं होता है, ऐसे में करने से होता है। आप जितना करोगे आप उतने बेटर होगे, तो ये आपको करना पड़ेगा। अच्छा, कल के जो चिन्मय सर ने क्वेश्चन दिए थे उसके आंसर्स यहाँ पर है, इस पीडीएफ में है, आप इसको एक बार देख लीजिएगा। तो ये आपके लिए आंसर दिए हैं। So that is all for this lecture. Thank you.